इंकेट स्टेडियम के यह हमने कहा इंटरनाश्टनल स्टेंडर्ड का होना चीए अंतराश्टी इस्तर का यह गया यह क्रिकेट वाला जो एसोसियेशन है बिसी सी आई का लगा वहां गया पता नहीं कितना महीना लिया लगा कि हम लोग अगर बिना उन्हों कि सम्मतिके और बाहर में फुटबॉल, होकी, इन सब चीजों का भी इंतिजाम होना चाहिए और यह जो स्पोर्ट्स अकेडमी बने इसमें हमारे बिहार के और जो भी स्टूटेंट पढ़ेंगे उनके रहने की जगह जो उनके टीचर्स होंगे, एक्सपर्ट्स होंगे, जो उनको पढ सभाएंगे, सिखाएंगे, ठेलना, तो वो सब के रहने का यानि हर तरह से बिल्कुल उत्तम होना चीए और राजगीर का चेंड क्यों किया, स्पोर्ट्स अकेडमी और क्रिकेट स्टेडियम की, अरे राजगीर तो जगह है जहां जरासंद का खाड़ा, इस सबसे पहे तो कि महाभारत काल की बाति आज कर नहीं, पिजरासंद का खाड़ा यही था, तो फिर कौन से दूसरी जगह होती, इसलिए हमने राजगीर को ही चैनिक किया कि यहीं पर होना चाहिए, जो स्पोर्ट्स अकेडमी बने, और उस समय तो हम लोग ने हर जिला में स्टेडियम बने, क्या क्या नहीं हम लोगों ने सुरू किया, और उसके बाद जो हर साल के लिए कैलेंडर बनाया, कि कौन सा खेल कब होगा, हर साल एक स्पोर्ट्स जिवस मनाया जाता है, उसको बहुत सांदार तरीके से, हमारे बिहार के कोई खिलाड़ी बाहर वो अच्छा पुरदरसंद क है कि हाँ पर स्पोर्ट्स एकेडमी होना चाहिए, और वो स्पोर्ट्स एकेडमी के बारे में सोचा गया और राजगीर के बारे में सोचा गया कोई नालंदा दिश्रु ब्याले यही और राजगीर तो और यहां सिक जेगा है, और यहां का जो वातावरन है, यहां के जो प तो उसके बाद कोई दूसरी जगह पर कितना भी बना दीजिए तो उसको उतना अनंद आएगा यह जो अभी जिस जगह आप बैठे हुए अब यह जब बना है इसमें कोई भी आता है वह सामने क्या दिखता है परवत कोई भी आता है इतना प्रसंद होता है प्रभवित होता है और इसके चारों तरफ हम लोगों ने और ग्रीन कवर के लिए पूरा इंटर्जाम के लोग आ रहे हैं तो एक एक चीज जो यहां बनाये करदे आ करते दो किसमें के लिए ने हम झाएम के लिए भी आता है ऑग जो आता है